नमस्कार स्वागत आप सबका नारटी वी पर हिंदी सिनेमा हर दौर में बदलता रहा है बदलते सामाजिक परिवेश और नएने विशियों के हमारी जिंदिगी में सामिल होने को भी फिल्मों में दिखाया जाता रहा है पुराने हिंदी सिनेमा में गामों की अपनी एक महत बोर भूमी का रहती थी लेकिन आज हमारी मौजूदा फिल्मों से गाउं गायब हो गये हैं शोले, नदिया के पार, तीसरी कसम, मदर इंडिया ग्रामिड प्रिष्ट भूमी पर आधारित ये कुछ ऐसी फिल्में हैं जो आज भी उतनी ही नई लगती हैं गाउं की संस्कृती फिल्मों से गायब तो हुई ही, साथ ही साथ संयुक्त परिवार के विशेष्टा बताती भी फिल्में भी बनना बंद हो गई टेली विजन धारवाईकों के नाम पर भी दर्शकों को घर तोड़ने वाली कहानिया दिखाई जाती हैं जिसका आसर हमारी असल जिंदगी में भी हो रहा है क्योंकि सिनेमा से हम बहुत कुछ सीखते हैं असल जिंदगी में भी हम गाउं से दूदी बना रहे हैं और संयुक्त परिवार की अउधारा को छोड़ कर हम दो हमारे दो वाले नीती पर चल रहे हैं शिकायते तो बहुत हैं लेकिन हम ये एपिसोड शिकायते बताने के लिए नहीं बना रहे हैं आज के एपिसोड में हम जानेंगे गाउं की संस्कृती और संयुक्त परिवार की खोब सूर्थी को फिल्मी परदे पर सबसे सजीव चित्रड करने वाली कमपनी राश्री परक्षन की कोई जब राह ना पाए मेरे संग आए के पग पग दीप जलाए मेरी दोस्ती मेरा प्यार साची का है तोड़े आवन से हमरे अंगना में आई बाहर भाउजी हर हिवरा में नाचे मूर तक थैया थैया भवरे ने मचाया शोर खिल दिल की कलिया आज हमारे दिने अजब ये उल्ठन है गाने बैठे गाना सामने समधन है जानवालो जरा मुड़ के देखो मुझे एक इंसान हूँ मैं तुमारी तरा राश्री प्रडक्षन का इतिहाश शुरू होता है तारचन बरजात्या से तारचन बरजात्या एक विचारक दार्शनिक निर्माता विम बेतरक थे जिनके द्वारा अस्थापित राश्री प्रडक्षन ने गत अनेग वर्सों में अभी तक कोई सत्ताउन फिल्में प्रतान की हैं हिंदी, तमिल, तेलगू, अंग्रेजी भाषा की परिवारों को आगर्सित करने वाली यादगार फिल्मों के साथ देश्वा दूनिया में इन्होंने फिल्में बितरित की प्रदर्शन के छेतर में जो नाम कमाया वह अब इस्मरड यह है भारती सिनेमा जगत के युगपूरुष तारचन बढ़जात्या का नाम एक ऐसे फिल्मकार की रूप में याद किया जाता है जिन्होंने पारिवारिक और साब सुतरी फिल्म बना कर लगभग चार दशकों तक सिने दर्शकों की दिलों पर राज किया फिल्म जगत में सेट जी के नाम से मशहूर महा निर्माता तारचन का जन राजस्थान में एक मध्यम वरिगे परिवार में 10 मई 1914 को हुआ था तारचन जी ने अपनी असनातक की शिक्षा कोलकाता के विधा सागर कॉलेश से पूरी की उनके पिता जी चाहते कि वा पढ़ लेकर वैरिश्टर बने लेकिन परिवार की आर्थिक इस्तिती खराब होने के कारण तारचन को अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़नी पड़ी वर्स 1923 में तारचन जी नौकरी की तलाश में मुंबई आ गए मुंबई में वा मोती महल थियर्टर प्राइबेट लिम्टर नामक एक वितरण संस्था से जुड़ गए यहां उन्हें पारिस्ट्रमिक के तौर पर मातर 85 रुपए महीने मिलते थे वर्स 1949 में उनके काम से खुश होकर वितरण संस्था ने उन्हें महा प्रबंदक के पत पर न्यूक्त करके मद्रास भेज दिया मद्रास पोशने के बाद तारचन जी और अधिक महनत के साथ काम करने लेगे उन्हेंने वहां के कई निर्माताओं से मुलाकात की और अपनी संस्था के लिए वितरण के सारे अधिकार खरीद लिये मोती महल थेटर्स के मालिक उनके काम को देख कर काफे खुश हुए और उन्हें स्वैम की वितरन संस्था शुरू करने के लिए प्रेरिद भी किया। इसके साथ ही उनकी आर्थिक साहता करने का भी वादा किया। तारचन जी को या बात जज गई और उन्होंने अपनी खुद की वितरन संस्था कोलने का निश्चे किया। जब देश 15 अगस 19-47 इसको स्वतंत्र हुआ तो इसी दिन उन्होंने राश्री नाम से वितरन संस्था यानी डिस्टिविशन कंपनी की शुरुआत की। वितरन वेवसाय के लिए उन्होंनों जे पहली फिल्म खरीदी थी वा थी चंद्र लेखा। जैमिनी स्टूडियो के बैनर तले बनीया फि अक्षी राज और प्रसाथ प्रडक्शन जैसे फिल्म निर्मार संस्थाएं उनके ही सहयोग से हिंदी फिल्म निर्मार की ओर अग्रसर हुई और बाद में काफी सफल भी हुई इसके बाद ताराचंजी फिल्म प्रदर्शन के छेतर से भी जुड़ गए जिससे उन्हें का फिल्मार्ती की सफलता के बाद बतोर निर्माता वह फिल्म इंडिस्ट्री में अस्थापित हो गए इस फिल्म से जुड़ा रोचक तत थी यह है कि इस फिल्म के लिए अभिनेता संजीव कुमार ने स्क्रिन टेस्ट दिया था जिसमें वह पास नहीं हो सके थे ताराचंज में इसी उद्देश को पूरा करने के लिए उन्होंने फिल्म दोस्ती का निर्मार किया जिसमें उन्होंने अभिनेता संजीव खान को फिल्म इंडिस्ट्री के रुपहले पर पेश किया दोस्ती के रिष्टे पर आधारित इस फिल्म ने सफलता के नए आयाम अस्थापित साथी साथ अबनेता संजे खान के करियर को भी एक नई दिशा मिली इस फिल्म का एक गीत चाहूंगा मैं तुझे साज सवेरे आज भी शुरताओं के बीच काफी लोग प्रिये हैं अबनेता संजे खान के अलामा कई अनभिनेताओं और अभिनेत्रियों के सिने करियर को सवारने में भी तारहचन जी का अहम योगदान रहा है जिन में सचिन, सारिका, साधना सिंग, देव श्री राय, मुकेश खन्ना, आलोक नात, माधुरी दिक्षित, अमोल पालेकर, जरीन वहाव, रंजीता, राखी, अरुड गोविल, रामेशरी, तता सलमान खान, भागिशरी जैसे सितारे शामिल हैं प्रतेक सफल कलाकार ने राजशरी के दरवाजे पर दस्तक दी, वह फिल्म संसार में प्रवेश किया संगीत का रविन जैन तुमानो राशरी परड़क्शन के लिए ही पैदा हुए थे उन्हों राशरी के लिए एक से बढ़कर एक गीत अपने संगीत के माधिम से सजाया जो आज भी काफी लोग परिये है लगुजाता था अच्छत वह पेरा देवाती लेताए हाँ में सत्मों के गाने ताराचन जी को मिले सम्मानों को देखा जाय तो उन्हें अपनी निरमेत फिल्म के लिए सर्वश्रेश फिल्मकार से नमाजा जा चुका है अपनी निरमेत फिल्मों से लगभग चार दसक तक दर्शकों का भरपूर मनरंजन करने वाले महान फिल्मकार ताराचन बरजयात्या 21 सितमबर 1992 को इस दुनिया को अलविदा कह गए ताराचन बरजयात्या के बाद उनके सुपत राजकमार बरजयात्या वेम उनके पोते सुरज बरजयात्या ने राश्री को नई उचाईयों तक पहुचाया सुरज ने अपने फिल्मी करियर के शुरुआत की थी 1989 में फिल्म मैंने प्यार किया के जरिये से बतों निर्देशक मैंने प्यार किया उनकी पहले फिल्म थी, इस फिल्म ने ना सिर्फ सूरज को एक काम्याप निर्देशक बनाया बलकि सलमान खान को भी एक बड़ा ब्रेक दिया प्रेम नाम से सूरज को खासा लगाव है, उनकी ज़्यादातर फिल्मों में हीरो का नाम प्रेम ही होता है, सलमान खान से लेकर शाहित कपूर और रितिक द्रोशन तक हर कोई प्रेम बन चुका है, बॉलिबूर में रीमेक फिल्मों का ट्रेंड भी सूरज नहीं शुरू किया जब हुनोंने नदिय के पार की रिमेक हम आपके है कौन बनाई, सूरज बढ़ जयात्ता के निर्देशन में बनी फिल्म हम आपके है कौन पांच अगस 1994 में रिलेज हुई थी, सलमान खान और मादर दिश्चित के प्यार की ये कहानी कभी न कभी हर गर में सच हुई होगी, चौदा गानों की इस फिल्म ने प्यार, संजकार, परिवार और रिष्टो को बखुबी परदे पर दिखाया, सूरज और सलमान की जोडी ने फिल्म हम साथ साथ है में भी कमाल कर दिखाया, ये फिल्म मल्टी स्टार थी जिसमें सैंक्त परिवार में रहने की कई समस्याओ और उसके हलके बारे में दिखाया गया है 2006 में राश्री बैनर के तले बनी फिल्म विवाह आज भी हिंदी सिनमा के लिए एक मील का पत्थर है 12.9.2015 को रिलीज भी सलमान खान इस्टार फिल्म प्रेम रतन धन पायो में भी सलमान खान और सूरज की जोड़ी ने बाउक्स ओफिस पर कमाल कर दिखाया राश्री प्रोडक्शन की यह अभी तक सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म है राश्री ने फिल्मों के साथ साथ टेली विजन की दुनिया में भी महत्तपूर्ण काम किया 1985 में सूरज बरजयात्या ने मादरी दिक्षिक पो लेकर पेइंग गेस्ट नाम के टेली विजन धारावाई का निर्मार किया इसके अलामा प्यार करदर्द, पियाल बेला, दो हंसों का जोड़ा आधी धारावाई को के जरिये राश्री ने भारतिय संस्कृति का चित्रण परदे पर बखो भी किया हम आचा करते हैं कि राश्री प्रडक्षन भाबिस में भी अपने फिल्मों के माध्यम से हम लोगों को मनोरंजित करदा रहेगा तो दोस्तों उमीद करते हैं कि आज का एपिसोड आपको बसंद आया होगा वीडियो गर आपको अच्छी लेगी हो तो लाइक करें, शेर करें चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो और पुराने वीडियो देखने को मिलते रहें साती साथ नारटीवी के फेस्बुक पेस से भी जरूर जुड़े ताकि वहाँ से आपको नारटीवी से जुड़े अपडेट हमेशा मिलते रहें तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार